मीर अमदन भी कोई मरता है, जान है तो जहान है प्यारे। नमस्कार, जय Shri Ram. Chart of the week में फिर एक बार आप सबका स्वागत है। देखिए, जो साल खत्म हुआ है, यानी कि जो वित्तीय वर्ष 2020-21 अभी अभी समाप्त हुआ है, इस पूरे वित्तीय वर्ष में लगातार भारत के बाजार, विश्व के बाजार, निवेशक, आम आदमी, सभी लोग कोरोना से लड़ते रहे और कोरोना ने एक चीज पर हमारा फोकस बढ़ा दिया है और वो है अपना स्वास्थ्य। हर व्यक्ति अपने स्वास्थ्य को लेकर, अपनी इम्यूनिटी लेवल्स को लेकर बहुत ज्यादा सजग हो गया है। हल्की सी भी कोई बात होती है और तुरंत लोग अब टेस्ट करवाने लगे हैं। थोड़ी भी परेशानी पेश आए तो सीधा डॉक्टरी जांच के लिए पहुंच जाते हैं। और ये जो एक बड़ा चलन शुरू हुआ है कोरोना के चलते, ये बहुत समय तक चलेगा और इसके दूरगामी परिणाम होंगे। बाजार देखिए आने वाले ट्रेंड्स को पहले ही पहचान जाता है और इस सप्ताह का chart Of The Week भी इसी हेल्थ कॉन्शियसनेस के ट्रेंड से जुड़ा हुआ है। तो देखिए, आज के chart Of The Week की तो बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आज के chart of the week runners up की बात कर लेते हैं। इस सप्ताह के देखिए दोनों chart, chart of the week और chart of the week runners up में एक ही जैसा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है और इसी वजह से ये दोनों चार्ट्स मुझे पसंद आ रहे थे। देखिए, जो पैटर्न बना है ये बहुत ही विशेष पैटर्न है, हाई प्रोबेबिलिटी पैटर्न है, यानी कि इसकी संभावना, इसकी सफलता की बहुत अधिक होती है। मुझे याद पड़ता है कि आज से कुछ साल पहले एक बहुत ही युवा स्टूडेंट मेरे पास आए, उन्होंने मेरे से प्रशिक्षण पाया और उसके बाद उन्होंने ट्रेडिंग शुरू की। उनको तमाम चीजें जो उन्होंने सीखी उसमें सबसे ज्यादा पसंद यही पैटर्न आया था। इस पैटर्न पर उन्होंने कुछ 12 ट्रेड्स लिए और 12 के 12 एक के बाद एक सफल होते चले गए। उससे उनका मनोबल बहुत बढ़ गया और जब कभी इस पैटर्न का जिक्र आता है उनका खिलखिलाता हुआ चेहरा मेरी आंखों के सामने आ जाता है। देखिए, इस पैटर्न का नाम है Ascending Triangle Pattern. बहुत ही जबरदस्त पैटर्न है ये। तो देखिए, इस पैटर्न में एक त्रिकोण बनता है, एक ट्रायंगल बनता है और ये ट्रायंगल बनाने के लिए जो बॉटम्स हैं उनको जोड़ा जाता है और जो पीक्स हैं उनको एक सीधी लकीर से जोड़ देते हैं। जैसे ही ब्रेकआउट आता है तो फिर एक बड़ी तेजी बनती है। जितना गहरा पहला बॉटम हुआ, कम से कम उतनी बड़ी तेजी तो डेफिनेटली चार्ट पर बनते हुए दिखती है। तो देखिए, आज का chart of the week runners up share जो है, इसमें हूबहू यही पैटर्न बना है। Stock का नाम है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, यानी कि SAIL. SAIL है इस सप्ताह chart of the week runners up. देखिए, इस साल के, इस कैलेंडर ईयर की बिगिनिंग में मैंने आपको कहा था कि ये साल जो है ये सरकारी कंपनियों का होगा, जिनसे आमतौर पर हम परहेज करते हैं, दो गज की दूरी रखते हैं। उन सरकारी कंपनियों से इस साल बहुत बड़ा आउट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। स्टील अथॉरिटी बिल्कुल वही करता हुआ दिख रहा है। पूरा सेक्टर जो है वो चमक रहा है। SAIL में एक बड़ा ब्रेकआउट हुआ है। चार्ट देखिए, जबरदस्त चार्ट दिखेगा। मामूली सा रेजिस्टेंस 100 के इर्द गिर्द है और फिर सीधा 115, 120 के लेवल्स हैं जहां पर के बड़ा लेवल चार्ट पर दिखता है। अगर आप इस असेंडिंग ट्रायंगल का लक्ष्य निकालें तो वो भी इससे मेल खाता है। बेहतरीन चार्ट है, मेटल्स पर फोकस है, बरसों बाद मेटल्स की साइकिल बदली है और स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया ये है इस सप्ताह का chart of the week runners. और देखिए, अब आते हैं इस सप्ताह के chart Of The Week पर। देखिए, इस सप्ताह हम करने जा रहे हैं रेटिंग्स अपग्रेड। जी हां, देखिए, इस सप्ताह एक ऐसे Stock को जिसको पहले एक बार chart of the week runners up हम बता चुके हैं, इस सप्ताह chart Of The Week का दर्जा मिलने वाला है, यानी कि अपग्रेड होने वाला है इस Stock का। तो ये जो अपग्रेड का कैंडिडेट है, ये Stock है Max Healthcare Ltd. जी हां, इस सप्ताह का chart Of The Week है Max Healthcare Ltd, जो कि 6 दिसंबर 2020 के chart Of The Week का chart of the week runners up था। तो रनर्स अप से बढ़कर अब ये chart Of The Week हो गया है और Stock का दाम भी 2020 के दिसंबर 6 को जब हमने इसको chart Of The Week में लिया था उस समय 140 रुपए का था। अब बढ़कर शेयर की कीमत भी 210 रुपए हो गई है। जबरदस्त अपट्रेंड Stock में रहा है, बिल्कुल जैसे कि उम्मीद थी वैसा ही प्रदर्शन शेयर से देखने को मिल रहा है। तो देखिए, जैसे मैं शुरू में कह रहा था कि स्वास्थ्य को लेकर, हेल्थ को लेकर अब व्यक्ति खर्च करने से डरता नहीं है। हेल्थ की इंपॉर्टेंस हम सबको पता लग गई है। सभी लोग बेस्ट से बेस्ट मेडिकल ट्रीटमेंट चाहते हैं, बेहतर से बेहतर अस्पताल में अपना इलाज और अपनों का इलाज कराना चाहते हैं। एक तरह का कंजम्पशन ट्रेंड है और इसके लिए कोई संकोच, किसी तरह की किफायत व्यक्ति नहीं करता है। और देखिए, ये चलन केवल बड़े शहरों तक ही सीमित नहीं है, छोटे शहरों में रहने वाले लोग भी अब देखिए बेटर मेडिकल फैसिलिटीज चाहते हैं। तो देखिए, मैक्स हेल्थ केयर है देश की दूसरी सबसे बड़ी हॉस्पिटल चेन। अपोलो हॉस्पिटल्स में जो तूफानी तेजी है वो तो हम सब ने देखी, किस तरह की जबरदस्त तेजी उस Stock में आती हुई दिखाई पड़ी है। और बिल्कुल उसी तर्ज पर मैक्स हेल्थ केयर भी अब तेजी के लिए तैयार हो रहा है। Stock लगातार आउट परफॉर्म कर रहा है। असेंडिंग ट्रायंगल यहां पर भी बना है और ये चार्ट मेरे रडार पर आया इस सप्ताह, तो मैंने सोचा कि इसका Rating UPGRADE होना चाहिए। तो अपग्रेड रेटिंग के साथ मैक्स हेल्थ केयर है इस सप्ताह का chart Of The Week. आइए देखते हैं चार्ट में क्या खास है। तो लीजिए, आपके सामने पेश है इस सप्ताह का जबरदस्त chart Of The Week. Stock का नाम है Max Healthcare Ltd. ये कंपनी पहले भी chart Of The Week में रही है, जैसा आप जानते हैं कि रनर्स अप शेयर था दिसंबर 2020 में, और वहां से हमने जबरदस्त तेजी Stock में आते हुए देखी है। जो चार्ट अभी आप देख रहे हैं ये मैक्स हेल्थ केयर का Weekly Chart है और ये वो सप्ताह था, देखिए दिसंबर 2020, जब इस चार्ट को chart of the week runners up हम लोगों ने घोषित किया था। उस समय इसका भाव कुछ 140 रुपए के आसपास चलता था। धीरे धीरे करके शेयर बढ़ता चला गया और आप देखिए दिसंबर से अप्रैल तक, यानी कि पिछले चार महीनों में इस Stock में बहुत ही जबरदस्त अप ट्रेंड देखने को मिला। 140 से 210, यानी कि लगभग 50% की तेजी शेयर में हमने देख ली है। अब इस चार्ट में एक विशेष पैटर्न बन रहा है, एक बड़ा ब्रेकआउट होता हुआ दिख रहा है और इसीलिए इस चार्ट को एक Rating UPGRADE दिया गया है। Chart of the week runner सबसे ये शेयर अब chart Of The Week हो गया है। जबरदस्त चार्ट है, यहां पर एक Ascending Triangle Pattern इसके डेली चार्ट पर बना है और डेली चार्ट को देखने की वजह यह है कि ये Stock बहुत रिसेंट लिस्टिंग है, उतना ज्यादा डेटा Weekly Chart पर दिखता नहीं है। तो डेली चार्ट पर अगर आप देखें तो एक Ascending ट्रायंगल नजर आएगा। ये डेली चार्ट है, ये पहला बॉटम, ये दूसरा बॉटम और इक्वल हाइज बनते हुए, इक्वल पीक्स बनती हुई नजर आ रही है, जिसका ब्रेकआउट शुक्रवार को आते हुए हमने देखा। तो Ascending Triangle Pattern बना है। Weekly Chart पर दोबारा लौटें तो कि कंटिन्यूअस अप ट्रेंड है, फ्रेश ब्रेकआउट है, जबरदस्त चार्ट स्ट्रक्चर है। तो ये Stock अगर आप देखें तो इस Stock को इस सप्ताह हमने चुना है chart Of The Week. अब इसके लिए अगर आप एक टारगेट्स निकालें तो ये काम थोड़ा जटिल है और उसकी वजह यह है कि अनचार्टेड टेरिटरी में शेयर ट्रेड कर रहा है, लाइफ टाइम हाई पर है, तो टारगेट निकालना मुश्किल है। लेकिन फिबोनाची एक्सटेंशन की मदद से टारगेट निकाले जाएंगे और फिबोनाची एक्सटेंशन की मदद अगर आप लें तो दो मेजर लेवल्स निकल करके आते हैं। पहला है दो रुपए का, 286 का, और दूसरा है साढ़े तीन सौ रुपए का, और दोनों लेवल्स मौजूदा भाव से काफी दूर हैं। तो 286 और 350 ये वो लेवल्स हैं जहां तक ये Stock फिबोनाची एक्सटेंशन के बेसिस पर जा सकता है। ये इसके प्रोबेबल टारगेट्स हो सकते हैं ऊपर की ओर। तो ये है इस सप्ताह का जबरदस्त chart of the week. Stock का नाम है Max Healthcare. तो देखिए, ये जो हॉस्पिटल चेन्स हैं इनका विस्तार बहुत तेजी से होने जा रहा है। अभी जिस हॉस्पिटल चेन के पास 18-19 अस्पताल हैं, आने वाले समय में अस्पताल बढ़ते जाएंगे और जैसे जैसे अस्पतालों की संख्या बढ़ेगी इन कंपनीज की प्रॉफिटेबिलिटी और इनका वैल्यूएशन भी बढ़ेगा। जबरदस्त चार्ट है और ये एक अच्छा अवसर है क्योंकि हाल ही में एक ब्रेकआउट आया, तो इसी वजह से इसको chart Of The Week मैंने मुकर्रर किया है। आप भी इसका चार्ट देखिएगा। यह बात सही है कि चार्ट पर बहुत ज्यादा डेटा नहीं है। Weekly Chart के बजाय इस सप्ताह डेली चार्ट्स पर फोकस कीजिएगा और Max Healthcare के चार्ट को जरूर स्टडी कीजिएगा। हेल्थ केयर एक बड़ा मेगा ट्रेंड है, फिर चाहे फार्मा कंपनीज हो, डायग्नोस्टिक कंपनीज हो या फिर अस्पताल चला रही कंपनीज हो, इन तमाम कंपनीज के चार्ट्स को स्टडी करने की जरूरत है। तो देखिए, इस सप्ताह का chart Of The Week है Max Healthcare और chart of the week runners up share है steel authority of India limited, और दोनों में हूबहू एक सा ही पैटर्न है। आप में से जो लोग पैटर्न्स खोजने में माहिर हैं, सबसे मेरा अनुरोध है कि जरूर चार्ट स्टडी कीजिएगा। दोनों कंपनियों के डेली चार्ट पर आपको नजर आएंगे Ascending Triangle Pattern और देखेंगे आप कि कितना जबरदस्त इसका असर होता है। तो देखिए, अपना ख्याल रखिएगा और साथ ही अपने स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिएगा। धन्यवाद आप सबका। जय हिंद, जय भारत।